सो क्रिस्पी टेस्टी हेल्दी देखिए वाव कितना क्रिस्पी बना है ये jowar dosa. Hey guys welcome back to my channel delicious sizzling आज मैं आपके साथ healthy crispy tasty easy jowar dosa की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। जवार डोसा बनाने के लिए सबसे पहले हमें जवार फ्लावर चाहिए, जवार का आटा। यहाँ पे मैंने वन कप ऑफ़ जार आटा लिया है, इसे आप क्वांटिटी के हिसाब से देख के डालिएगा। नेक्स्ट ऑनियंस, थोड़े से onions, green chillies, coriander leaves and chillies, red chillies, red chilli flakes या फिर जो भी आपके पास रेड चिली है आप उसको कट करके ऐड कर सकते हैं। सो अब इन सभी इंग्रेडिएंट्स को ऐड करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर देंगे टेस्ट के हिसाब से। नेक्स्ट पानी, यहाँ पे मैंने वन कप ऑफ jowar flour लिया है, उसके लिए three glasses of water add कर रही हूँ। ये परफेक्ट मेजरमेंट है। सो, इन सभी डालने के बाद हम इसे लम्स फ्री होने तक अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्पून की मदद से। नेक्स्ट इसमें और एक ग्लास और एक कप का पानी ऐड कर रही हूँ मैं। ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स करके इसे साइड में रख देंगे एक टेन मिनट्स तक, ताकि ये आटा अच्छे से सोक हो जाए। सो, यहाँ पे मैं इसे एक टेन मिनट्स तक साइड में रख दिया है। आफ्टर टेन मिनट्स देखिए ये आटा अच्छे से सेट हो गया है, देखिए आप देख सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे हम। स्टार्टिंग में मैंने two cups of water add किया था, अब और एक कप पानी ऐड कर रही हूँ। सो, आप जब भी डोसा बना रहे हैं तो मेजरमेंट देख के डालिएगा, तभी आपको परफेक्ट डोसा बनेगा। सो, यहाँ पे मैंने पानी ऐड कर दिया है। पानी ऐड करने के बाद एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हम डोसा प्रिपरेशन स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है, नॉन स्टिक पैन। इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है। ऑयल ऐड करने के बाद ऑनियन के साथ हम इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे ताकि हमारा डोसा क्रिस्पी बने और पैन से स्टिक ना हो। ये करना ज़रूरी है, तभी आपका डोसा परफेक्ट बनेगा। सो, यहाँ पे बैटर भी हमारा तैयार है। तो अब हम इसे साइड से डाल लेंगे बैटर को। देखिए जिस तरह आप वीडियो में देख रहे हैं ना, बिल्कुल इसी तरह से डालिएगा। रेगुलर डोसा से इस डोसा को बनाने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। जहाँ जहाँ भी आपको स्पेस लग रहा है आप वहाँ पे फिर से बैटर फिल कर सकते हैं। सो, देख के डालिएगा, धीरे से डालिएगा, गैस का फ्लेम लो करके डालिएगा। अब हम इसमें साइड्स में ऑयल लगा लेंगे। ऑलिव ऑयल, घी या फिर बटर, आपकी मर्ज़ी, आपके पास जो भी अवेलेबल है आप वो ऐड कर सकते हैं। सो, ऑयल डालने के बाद हम इसे थोड़ा सा पकने देते हैं मीडियम फ्लेम पे रख के। देखिए कितना अच्छे से पक रहा है। सो, ये एक साइड अच्छे से पक चुका है, देखिए कितना परफेक्टली पक चुका है डोसा हमारा। हम इसे दूसरी साइड टर्न कर लेंगे। देखिए दूसरा रिमेनिंग बैटर को भी मैं बिल्कुल इसी तरह से बना रही हूँ। सो, हमारा सेकंड डोसा भी तैयार है सर्व करने के लिए। इतना ज़्यादा क्रिस्पी बना है ये। इवन रवा डोसा भी इसके सामने इतना क्रिस्पी नहीं बनेगा जितना कि jawar dosa के जितना क्रिस्पी बना है। देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितना परफेक्टली एंड कितना क्रिस्पी बना है डोसा ये। हमने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है, ना ही राइस फ्लावर, ना ही Eno, ना ही सोडा। बिल्कुल हेल्दी वे में हमने इस डोसे को बनाया है। देखिए कितना परफेक्टली बना है डोसा ये। आप लोग भी इस टेस्टी इजी ब्रेकफास्ट की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। काफ़ी टेस्टी भी था ये खाने में एंड काफ़ी हेल्दी भी है। अगर आप वेट लॉस करना चाह रहे तो भी आप ये डोसा को खा सकते हैं। आप चाहे तो इंस्टाग्राम पे मेरा पेज है डिलीशियस sizzling, आप वहाँ भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहीं पे भी मैं डेली रेसिपीज़ पोस्ट करती हूँ। I hope मेरी आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो please subscribe, like and share. Thanks for watching.